हेलो फ्रेंड, आज हम बनाएँगे आलू लच्छा नमकीन, एकदम कुरकुरा, एकदम चटपटा, पूछे में लच्छेदार नमकीन, एकदम बनाना एकदम आसान है आप व्रत में खाने के लिए। तो हेलो फ्रेंड, अस्सलाम वालेकुम, welcome to sana blog. आज आपकी सना एक नई रेसिपी के साथ आई है। वो रेसिपी कौन सी है, चलिए देख लेते हैं। तो आलू लच्छा नमकीन बनाने के लिए मैंने पाँच मीडियम आलू ले लिए है। इसको अच्छे से मैंने धुल लिया है, आप देख सकते हैं। धुलने के बाद हम इसको अच्छे से इसका छिलका उतारेंगे। इसको मैंने साफ पानी से धुला, इसका सारा मट्टी मैंने निकाल दिया है, आप देख सकते हैं। अब हम एक ट्रे लेंगे, इसको अच्छे से छीलने की सहायता से मैं पूरा इसका छिलका उतार लेना है, आप देख सकते हैं। हाँ फ्रेंड, इसको आप व्रत में, आप अगर ऐसे भी आपको बच्चे को मन किया तो बाज़ार से अच्छा आप घर पे ही बना के बच्चों को खिलाइए, बहुत अच्छा ज़बरदस्त एकदम बन के तैयार होता है आलू लच्छा नमकीन। तो ये देखिए, मैंने चारों आलू को अच्छे से इसका छिलका उतार लिया है, अच्छे से इसको धो लिया है। अब एक हम ग्रेटर लेंगे, गाजर ग्रेट करने वाला, एक छोटा है एक तरफ बड़ा है छेद, तो हम बड़े वाले से ग्रेट करेंगे क्योंकि हमें लच्छादार एक लंबा लंबा और पतला हमें बड़ा में चाहिए। तो ये देखिए, ऐसे ही आना चाहिए बड़ा बड़ा, तो हम ऐसे ही करके सारा ग्रेट कर लेंगे। और हाँ, एक बाउल में पानी लिए रहना है और हम उसमें ग्रेट करके उसमें डाल देंगे ताकि हमारा आलू अच्छे से काला ना पड़े। तो हमने इसको दो तीन पानी से अच्छे से धो लिया है फ्रेंड। ये देखिए, मैंने दूसरे बर्तन में निकाल दिया है इसको सारा पानी से। अब हम इसमें बॉयल पानी डालेंगे, एकदम गर्म पानी डालेंगे और इसको दो मिनट तक ऐसे ही रहने देंगे, सिर्फ दो मिनट के लिए। तो आप देख सकते हैं। अब हम एक टॉवल लेंगे। टॉवल लेने के बाद इसको अच्छे से हमको बारीक करके फैलाना है। आप देख रहे हैं, जैसे मैंने फैला रही हूँ वैसे ही फैलाना है। आप टिप्स एकदम ऐसे ही करते जाएंगे, आपको बहुत अच्छा कुरकुरा एकदम क्रिस्पी बन के तैयार होगा आलू लच्छा नमकीन कि आप खाते ही रह जाएंगे, आप बाज़ार जाना भी भूल जाएंगे। तो ये देखिए, मैंने अच्छे से इसमें फैला दिया है। पंखे के नीचे आप फैला सकते हैं, धूप की कोई ज़रूरत नहीं है। और टॉवल को उस पर से डाल के उसका पानी जितना हो सके अच्छे से सूख जाए, इसको आपको कम से कम दो तीन मिनट के लिए छोड़ देना है ताकि इसका पानी पूरा टॉवल एब्जॉर्ब कर सके। तो ये देखिए, तो मैं आपको दिखा रही हूँ, ये देखिए हमारा पानी अच्छे से एकदम सूख गया है, एकदम पानी नहीं है इसमें सारा। इसको करने के बाद आप इसको सारा समेट के मैंने एक बर्तन में निकाल लिया, ट्रे में अच्छे से इसको रख लिया है। अब हम चलते हैं गैस की तरफ। तो गैस में हमने तेल को रखा है। तेल को अच्छे हाई फ्लेम पे मैंने इसको एकदम तेज़ आंच पे गर्म कर दिया है। अब हम इसको इसको डालना है। तो आप देख सकते हैं, इस तेल को पूरा भर के कढ़ाई में नहीं लेना है क्योंकि ये बबल्स आते हैं तो तेल छलकने का डर रहता है फ्रेंड। तो आपको थोड़ा हिसाब से तेल रखना है और तेल को एकदम हाई फ्लेम पे लाल कर लेना है। ये देख सकते हैं, गर्म कर लेना है और इसको बबल्स आ रहे हैं तब तक इसको से डाल के कुछ नहीं करना है। और जब इसका बबल्स आना एकदम कम हो जाएगा तब आप, आप उसको चलाएंगे थोड़ा। इसको चलाने के बाद इसका सारा बबल्स ख़त्म हो जाए तो समझ लीजिए हमारी नमकीन बन गई है। तो ये देखिए ऐसे ख़त्म हो जाएगा, ये हमारा क्रिस्पी एकदम बन के तैयार है। तो हम ऐसे करके सारा निकाल लेंगे। सारा इससे तेल भी नहीं पीता है ये। तो ऐसे निकालने के बाद इसको पेपर लगा लगा रहेगा पेपर में।
प्लेट में पेपर लगाना है, सॉरी, और रख के उसको अच्छे से एक साइड रख देना है। और जो हमारा बचा हुआ आलू का है उसको भी डालना है, उसको भी फ्राई अच्छे से कर लेना है। अब हम इसमें डालेंगे आठ से दस बादाम, उसको भी क्रंची एकदम हमको फ्राई कर लेना है, जैसे ये कर रहे हैं हम ऐसे कर लेना है। हम कड़ी पत्ता लिए, इसमें कड़ी पत्ता ज़रूर डालिएगा, कड़ी पत्ता से काफ़ी अच्छा फ्लेवर आता है, उसको भी हमें रोस्ट कर लेना है। आठ से दस हम काजू लेंगे, अगर बादाम है तो आप वो भी डाल सकते हैं। तो मैंने बादाम पहले से किया था, भून के रखा था, उसमें मैं डालूँगी। ये देखिए हमारा बन गया है लच्छादार नमकीन। अब हमने जो बादाम और काजू और कड़ी पत्ता था सारा इसमें मिक्स कर देना है। आप देख सकते हैं सारा मिला लेना है। अभी मैंने इसमें नमक वमक कुछ नहीं डाला था, अभी नीचे पर करके अच्छे से मिला लेना है। मैं इसको दो भाग में डिवाइड करूँगी। आपको अगर एक ही अगर चटपटा रखना है तो चटपटा ही बना सकते हैं, आपको खट्टा मीठा बनाना है तो वो भी बना सकते हैं। तो ये देखिए मैंने दो भाग में कर दिया है इसको। तो अभी अब इसमें हम थोड़ा नमक डालेंगे, स्वाद अनुसार नमक डालिएगा, ज़्यादा नहीं डालिएगा क्योंकि अभी शुरू में कुछ भी नहीं डाला है। और उसमें भी हम नमक डालेंगे थोड़ा सा। तो ये देखिए नमक डालने के बाद अब हम इसमें थोड़ा सा चीनी डालेंगे, पीसी हुई चीनी रहनी चाहिए। तो ये देखिए पिसी हुई चीनी है, इससे खट्टा मीठा स्वाद आएगा, अच्छा लगेगा। चिवड़ा में इसको बोलते हैं चिवड़ा नमकीन, आलू का चिवड़ा नमकीन। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा मसाला मैंने पहले से बनाया था, एक चम्मच इसमें लाल मिर्च पाउडर है, चाट मसाला है, नमक मैंने पहले ही डाल दिया है और थोड़ा सा काला नमक है, इसको मैंने मिला लिया है। अब इसमें डालने से इसमें चटपटा स्वाद आएगा। तो आप देख सकते हैं इसको भी हमें मिला लेना है। अगर आपका मीठा खट्टा मन करे तो वो भी खा सकते हैं, आपको अगर चटपटा तीखा चाहिए तो वो भी आप खा सकते हैं, आप तीखा अपने हिसाब से रख सकते हैं। तो मैंने थोड़ा कम रखा है, बच्चों को खाना है। तो आपको हमारे आलू लच्छादार चिवड़ा की नमकीन कैसी लगी, इंशाल्लाह अच्छी लगी हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक करिएगा और कमेंट करिएगा, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। तो आप भी बनाइए और बच्चों को खिलाइए। तब तक मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। Thank you so much. अल्लाह हाफिज़।